बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, आज हम Ms-Excel में सीखेंगे how can we calculate monthly interest and how can we calculate principal amount from instalment. तो मेरे दोस्तों, जो मैंने इससे पहले वीडियो अपलोड किया था तो इसमें हमने क्या कैलकुलेट किया था, Instalment. तो Instalment में दो अमाउंट जाते हैं, तो एक जाता है इसमें Principal Amount और दूसरा जाता है इसमें Interest. तो आज हम यही देखेंगे कि अगर Instalment पर मंथ हम पेड करते हैं तो इसमें Principal Amount कितना जाता है और इसमें Interest कितना जाता है। ठीक है, तो अगर यहाँ पर loan amount four thousand, forty thousand है तो टाइम पीरियड थ्री इयर्स है, रेट ऑफ Interest ट्वेल्व है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर हम Monthly Instalment निकालेंगे, उसके बाद हम इसमें देखेंगे कि आ, इसमें कितना Interest जाता है और Principal Amount इसमें कितना जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर हम नया शीट निकालेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे थोड़ा बहुत, यहाँ पर मैं ये लिखूंगा, सिलेक्ट किया यहाँ पर मैं बॉर्डर। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखूंगा सीरियल नंबर, सीरियल नंबर। उसके बाद यहाँ पर मैं लिखूं loan amount, loan amount, loan amount लिखने के बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा time period, time period, time period लिखने के बाद rate of Interest, rate of Interest, rate of Interest लिखने के बाद यहां पर हम लिखेंगे Instalment या month, monthly, Monthly Instalment. तो यहां पर हम लिखेंगे Interest, तो यहां पर हम लिखेंगे पी अमाउंट। तो यहां पर मैं कॉर्नर पर क्लिक करूंगा, उसके बाद यहां पर मैं आ, किसी टेप पर मैं स्क्रीन पॉइंट रखूंगा। ठीक है, तो जो ही स्क्रीन पॉइंटर कन्वर्ट हो जाएगा फोर साइडेड एरो में यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना है। ठीक है, तो ये टेक्स्ट फिट हो जाएगा अपने अपने सेल में। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इस टेक्स्ट को थोड़ा बहुत फॉन्ट साइज इंक्रीज करूंगा।
फिर दोबारा यहाँ पर कॉर्नर पर मैं क्लिक करूँगा, फिर दोबारा यहाँ पर किसी टेप पर मैं स्क्रीन पॉइंट रखूँगा, उसके बाद डबल क्लिक करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर सीरियल नंबर लिखा, उसके बाद यहाँ पर loan amount forty thousand forty thousand लिखने के बाद टाइम पीरियड टाइम पीरियड चलो कि यहाँ पर हम लिखेंगे फोर, उसके बाद यहाँ पर आपको ईयर, इसके बाद में मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। रेट ऑफ़ Interest चलो कि ट्वेल्व परसेंट ट्वेल्व परसेंट लिखने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, Monthly Instalment निकालना है। तो सबसे पहले थोड़ा बहुत इसका मैं फॉन्ट साइज इंक्रीज करूँगा, आप सेंटर में मैं लाऊँगा इस टेक्स्ट को, तो यहाँ पर आप देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या निकालना है, Monthly Instalment, ठीक है। तो उसके बाद Monthly Instalment निकालने के बाद यहाँ पर आपको ये कैलकुलेट करना है कि जो Instalment मैं हर महीने पेड करता हूँ इसमें मेरा Interest कितना जाता है बैंक और Principal Amount इसमें कितना जमा होता है, ठीक है। तो यही आज हमें इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले मेरे दोस्तों, जब भी आपको Instalment यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है तो कैलकुलेट करने के लिए जो कल मैंने वीडियो अपलोड किया था तो उसमें मैंने आपको बताया कि कौन सी फार्मूला वहाँ पर आप, कौन सी फंक्शन वहाँ पर आपको इस्तेमाल करने है। तो आज हम दोबारा उस फंक्शन को इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको Monthly Instalment निकालना है। Monthly Instalment Monthly Instalment निकालने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको इक्वल साइन इंटर करना है। इक्वल साइन इंटर करने के बाद PMT लिखना है। PMT लिखने के बाद शॉर्ट ब्रैकेट यहाँ पर आपको इंटर करना है। शॉर्ट ब्रैकेट इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको रेट ऑफ Interest, ठीक है, यहाँ पर रेट ऑफ Interest ट्वेल्व, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, डिवाइड बाई ट्वेल्व करना है, डिवाइड बाई ट्वेल्व, उसके बाद कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फोर पर क्लिक करना है, फोर, ठीक है, यानी कि टाइम पीरियड, टाइम पीरियड यहाँ पर फोर है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर फोर पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो फोर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर चार साल है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई बाय, ठीक है, यहाँ पर आपको स्टार का निशान लगाना है। मल्टीप्लाई के लिए आपको स्टार का निशान लगाना है। स्टार का निशान लगाने के बाद यहाँ पर आपको 12 इंटर करना है। 12 इंटर करने के बाद ये 12 मैंने क्यों इंटर किया कि एक साल में 12 महीने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम Instalment निकालने वाले हैं मंथली, ठीक है, इसलिए यहाँ पर मैंने 12 मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको कॉमा इंटर करना है। कॉमा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको लोन अमाउंट पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको फोर्टी थाउजेंड पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद शॉर्ट ब्रैकेट क्लोज करना है। शॉर्ट ब्रैकेट क्लोज करने के बाद प्रेस एंटर की करना है। तो मेरे दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर ये अमाउंट आया है, ठीक है, अभी आप देखेंगे, ठीक है। तो सेंटर पर इसको मैं लाऊँगा, सेंटर पर लाए तो यहाँ पर ये जो अमाउंट शो हो गया ये डॉलर में शो हो गया, ठीक है। अब इसको कन्वर्ट करना है रुपीज में, तो यहाँ पर आपको कामा पर क्लिक करना है, ठीक है। तो ये निकल गया यहाँ पर Monthly Instalment, ठीक है।
Monthly Instalment यहाँ पर निकल गया। तो Monthly Instalment में दो अमाउंट जाते हैं, ठीक है। तो एक जाता है इसमें Interest, ठीक है, कितना बैंक को जाता है, दूसरा Principal Amount वहाँ पर कितना जमा होता है, ठीक है। तो वही आज हम निकालने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको Interest, इसमें आपको, आ, ये कैलकुलेट करना है कि मेरा Interest इसमें कितना जाता है, ठीक है। और उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको Interest सेपरेट करना है इसमें, ठीक है, अलग निकालना है। तो अलग निकालने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो Interest कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद, अ, यहाँ पर, अ, <clears throat> इक्वल टू की, अ, इक्वल टू साइन इंटर करना। इक्वल साइन इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको एक और फंक्शन इंटर करनी है, I P M T. I P M T means Interest per month Instalment, Interest per month Instalment, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको शॉर्ट ब्रैकेट स्टार्ट करना है। शॉर्ट ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद यहाँ पर आपको rate of Interest, rate of Interest 12 है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, डिवाइड बाय 12 करना है। डिवाइड बाय 12 करने के बाद यहाँ पर आपको कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर हमें पहले मंथ का हम ये देखना चाहते हैं कि मेरा Interest यहाँ पर, आ, कितना हो गया बैंक को, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर आपको 1 इंटर करना है, ठीक है। 1 इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको, अ, ये जो टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड पर आपको क्लिक करना है। टाइम पीरियड पर क्लिक करने के बाद टाइम पीरियड यहाँ पर 4 इयर्स है, ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद मल्टीप्लाई बाय करना है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई बाय 12, तो मल्ट स्टार का निशान लगाना है मल्टीप्लिकेशन के लिए। तो यहाँ पर आपको 12, अ, ये, अ, मल्टीप्लाई बाय 12 करना है, क्योंकि एक साल में 12 महीने होते हैं। उसके बाद कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको, अ, लोन अमाउंट पर आपको क्लिक करना है। लोन अमाउंट कितना है यहाँ पर 40,000, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद शॉर्ट ब्रैकेट क्लोज करना है। शॉर्ट ब्रैकेट क्लोज करने के बाद प्रेस एंटर की करना है। तो यहाँ पर ये अमाउंट भी किसमें, अ, शो हो गया है, डॉलर में, ठीक है। आप इसको कन्वर्ट करना है रुपीज में, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो <clears throat> अब उसके बाद यहाँ पर आपको क्या निकालना है, यहाँ पर हमें निकालना है कि अगर Instalment मेरा जाता है बैंक को, अ, एक thousand fifty through, अ, three rupees point, अ, थर्टी फाइव पैसा, तो इसमें Interest मेरा, अ, जाता है 400, तो आप Principal Amount मेरा कितना वहाँ पर जमा होता है, ठीक है। तो उसके लिए कौन सी फंक्शन यहाँ पर आपको इस्तेमाल करनी है, तो यहाँ पर आपको लिखना है इक्वल, इक्वल लिखने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है P P M T. P P M T means, uh, principal, uh, per month Instalment, principal per month Instalment, ठीक है। P P M T means Principal per month Instalment, ठीक है। PPMT लिखने के बाद शॉर्ट ब्रैकेट स्टार्ट करना है, शॉर्ट ब्रैकेट या इंटर करना है, स्टार्ट करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, ये रेट ऑफ Interest पर आपको क्लिक करना है, ट्वेल्व पर आपको क्लिक करना है, डिवाइड बाय ट्वेल्व करना है, डिवाइड बाय ट्वेल्व, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है कि मेरा Principal Amount यहाँ पर कितना जाता है या कितना बैंक में जमा होता है। तो उसके लिए यहाँ पर आपको वन इंटर करना है। वन इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप time period, time period four years है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करना है। मल्टीप्लाई यानी कि स्टार यहाँ पर आपको लगाना है मल्टीप्लिकेशन के लिए, मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करना है। मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करने के बाद कामा इंटर करना है। कामा इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको लोन अमाउंट पर क्लिक करना है। लोन अमाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शॉर्ट ब्रैकेट क्लोज करना है। शॉर्ट ब्रैकेट क्लोज करने के बाद प्रेस एंटर की करना है। प्रेस एंटर करने के बाद ये भी अमाउंट शो हो गया डॉलर में, ठीक है। तो आप इसको कन्वर्ट करना है रुपीज में, यहाँ पर आपको कामा पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मेरे दोस्तों यहाँ पर आप देखिए टोटल Instalment मेरा कितना बनता था, one thousand fifty three rupees thirty five पैसा। तो यहाँ पर आप देखिए जब मैं Interest और Principal Amount को यहाँ पर मैं जमा करूँगा तो यहाँ पर ये आना चाहिए, ठीक है। चलो कि ये हम करेंगे। तो यहाँ पर मैं किसी सेल पर मैंने क्लिक किया, किसी भी सेल पर आपको क्लिक करना है, इस और इसका आपको जमा करना है, Interest और Principal Amount को यहाँ पर आपको जमा करना है। तो जब इन दोनों को हम यहाँ पर जमा करेंगे तो ये बराबर आना चाहिए इस अमाउंट को, ठीक है। तो इक्वल टू यहाँ पर लिखो, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करो, प्लस का साइन लगाओ, यहाँ पर इंटर करो, प्लस का साइन इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद प्रेस एंटर की करना है। मेरे दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर कितना Instalment हमें पेड करना था बैंक को, ठीक है, one thousand fifty three rupees thirty five पैसा। तो यहाँ पर मेरा Interest कितना जाता था बैंक को, ठीक है, फोर हंड्रेड। तो Principal Amount कितना जाता था यहाँ पर six hundred fifty three point thirty five पैसा। जब मैंने इन दोनों को जमा किया है, ठीक है, तो ये बराबर आया है इसको, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। आज के वीडियो में आपने यहाँ पर, आपने यहाँ पर क्या आ, सीखा है कि अगर प्रिंसिपल ये Monthly Instalment निकालने के बाद हमें ये जानना चाहते हैं कि Interest इसमें कितना जाता है और मेरा Principal Amount इसमें कितना जमा होता है, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर आपने ये आ, मतलब कि Interest निकालने के लिए इसमें आपको Interest अलग निकालना है, उसके लिए आपने कौन सी फंक्शन इस्तेमाल की है, IPMT। IPMT means Interest per month Instalment, ठीक है। तो वो फार्मूला देने के बाद यहाँ पर आपने प्रेस इंटर की किया है, ठीक है। तो उसके बाद डॉलर को शो करने के बाद यहाँ पर आपको कामा पर आपने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या निकालना था, तो यहाँ पर आपने Interest सेपरेट किया। अब इसमें आपको ये निकालना था कि मेरा Principal Amount इसमें कितना जमा होता है, ठीक है। उसके लिए आपने कौन सी फंक्शन इस्तेमाल की है, PPMT। PPMT means principal per month instalment, principal per month instalment, ठीक है। PPMT लिखने के बाद पहले आपको इक्वल टू लिखना है, उसके बाद PPMT, उसके बाद शॉर्ट ब्रैकेट स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर शॉर्ट ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद यहाँ पर रेट ऑफ Interest पर आपको क्लिक करना है, डिवाइड बाय ट्वेल्व करना है, उसके बाद कॉमा एंटर करना है। कॉमा एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको मंथली निकालने के लिए आपको पहले मंथ का आपको देखना है कि वन इंटर करना है, कॉमा एंटर करना है। कॉमा एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको टाइम पीरियड यानी कि फोर ईयर्स, ठीक, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करना है, क्योंकि मल्टीप्लाई बाय हम ट्वेल्व क्यों करते हैं कि एक साल में बारह महीने होते हैं। उसके बाद कॉमा एंटर करना है, कॉमा एंटर करने के बाद लोन अमाउंट पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद प्रेस एंटर की करना है, ठीक है। तो जब भी कोई अमाउंट शो हो जाएगा डॉलर्स में, ठीक है, वहां पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद यहां पर आपको कॉमा पर आपको क्लिक करना है। तो मेरे दोस्तों आज आपने सीखा है कि Instalment निकालना, उसके बाद Instalment Monthly Instalment निकालना, उसके बाद Monthly Instalment निकालने के बाद आप आपने आज सीखा है कि जो मेरा Monthly Instalment जाता है, ठीक है, इसमें मेरा Interest कितना जाता है और मेरा Principal Amount कितना जमा होता है वहां पर, ठीक है। तो this was all about today's video. तो अब मैं आपसे इजाजत चाहता हूं, शब्बा खैर, खुदा।